Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. आज हम करेंगे National Parks in India. So इन्हें हम कैसे याद रखेंगे? इन्हें हम याद करेंगे ट्रिक के साथ। तो जो हम नेशनल पार्क डिस्कस करने जा रहे हैं ये आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। So let's begin the session. Question number one is Bandhavgarh National Park is in which state? तो जो आपका बांधवगढ़ ये नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option number A, that is Madhya Pradesh. तो अब हम इसे मैप में देखेंगे तो ये है आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क। सो जो आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क है इसे हम कैसे याद रखेंगे कि जब एक इंसान मध्यम की एज में पहुंच जाता है तो वह एक अच्छा बंदा बन जाता है, ठीक है। Question number two is Bandipur National Park is in which state? तो जो आपका बांदीपुर नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में है? आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा option number C, that is Karnataka. तो इसे हम कैसे याद रखेंगे? इसे हम याद रखेंगे कि जब हम किसी को बंदी बना लेते हैं तो वह क्या करना स्टार्ट कर देता है? तो वह स्टार्ट कर देता है नाटक करना स्टार्ट कर देता है। तो वेल, अब हम इसे मैप में इसमें हम देखते हैं जो बंदी बांदीपुर नेशनल पार्क है यह आपका कर्नाटका के अंदर है और यहाँ पे आपको हाईएस्ट पॉपुलेशन ऑफ टाइगर देखने को मिलेगी। Question number third is Bannerghatta National Park is in which state? तो ये कौन से राज्य में स्थित है? आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो इसको भी हम कैसे याद रखेंगे कि जब हम बैन कर देते हैं किसी चीज़ को तो क्या करता है एक इंसान, नाटक करता है कि उसे क्या हो रहा है, उसे घाटा हो रहा है। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी और ये है आपका बैनरघट्टा नेशनल पार्क और जो कि कहाँ पे है आपका कर्नाटक में। Now moving to question number four, Betla National Park is in which state? तो जो आपका बेतला नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर है option number B, that is Jharkhand. तो झा इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे बेटे से। तो बेटे को क्या करते हैं, बड़ी झाड़, मतलब झाड़ इन द सेंस कि उसे बड़ी डांट लगाते हैं, उसकी झाड़ फाड़ करते हैं। तो ये आप इसे ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। Question number fifth is Bhitarkanika National Park is in which state? जो आपकी भीतरकनिका नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? तो ये है आपका कहाँ पे देखने को मिलेगा, option number A that is Odisha में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे कि कनिका नाम की एक लड़की है, उसकी फ्रेंड कौन है, दिशा। या फिर इसे याद करेंगे कि कनिका है वह क्या दिखा रही है, दिशा दिखा रही है।
और इसे हम अब मैप में देख लेते हैं एक बार। तो ये है आपका, यहाँ पे देखने को मिलेगा आपका भितरकनिका, ठीक है। वेल, जो आपका भितरकनिका नेशनल पार्क है, यहाँ ये आपका इसको स्टेटस भी दिया गया था रामसर साइट का, कब? 2002 में, ठीक है। Question number six is black buck national park is in which state. तो आपने ये बताना है कि जो आपका ब्लैक बक नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है। तो ये है आपका गुजरात में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे चाहे दिन हो या फिर रात हो, तो एक इंसान है वह क्या करता है, बकबक करता रहता है, मतलब बहुत बोलता है। तो इसको जो आपका ब्लैक बक नेशनल पार्क है, ये देखिए मैप में, ये है आपका वेलवाधर जगह है, कहाँ पे? आपकी गुजरात में। तो जो ब्लैक बक नेशनल पार्क है ये आपका कहाँ पे लोकेटेड है? Velavadar in Bhavnagar district of Gujarat. Question number seventh is Buxa tiger reserve is in which state. तो आपने ये बताना है कि जो आपका बक्सा टाइगर रिजर्व है यह कौन से स्टेट में है, कौन से राज्य में है। आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number B, that is West Bengal. तो इसे हम कैसे याद रखेंगे? बक्सा को हम याद करेंगे बॉक्स से। तो एक इंसान है उसे कैसा बॉक्स चाहिए? उसे बेस्ट बॉक्स चाहिए। तो ये वेस्ट है ना, वेस्ट, तो हम इसे याद रखेंगे उसे बेस्ट बॉक्स चाहिए। तो ये है आपका बक्सा टाइगर नेशनल पार्क। तो ये है आपका, ये देखिए मैप में, तो ये है आप, ये देखिए, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number eight is Campbell Bay National Park is in which state. तो जो आपका कैम्पबेल बे नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? तो आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। सो, इसका आंसर रहेगा आपका option number C, that is Andaman and Nicobar islands में। तो इसे कैसे याद करेंगे हम? इसे याद करेंगे कि कैंप पे जा रहा है, कौन जा रहा है? मैन है एक, वो कहाँ पे जा रहा है? कैंप पे जा रहा है। तो इसे हम ऐसे याद रखेंगे। और ये है आपका कैम्पबेल बे नेशनल पार्क, और ये कहाँ पे देखने को मिलेगा? ग्रेट निकोबार आइलैंड में। Question number nine is Chandoli national park is in which state. तो आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो जो आपका चंदोली नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में है? ये है आपका महाराष्ट्र में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे कि जो हमारा राष्ट्र है ना वह कैसा है? वे है चांद जैसा, चांद जैसा सुंदर, ठीक है। तो ये देखिए आपका चंदोली पार्क।
Question number ten is clouded leopard national park is in which state? तो जो आपका क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका त्रिपुरा। सो, इसे हम कैसे याद रखेंगे? इसे हम याद रखेंगे कि जैसे हमारा लेपर्ड होता है उसके ऊपर जो ब्लैक ब्लैक कलर की स्ट्राइप्स होती हैं तो उसे हम याद कर लेंगे कि वो तीन तरह की होती है। मतलब हमने सिर्फ इसे याद करने के लिए रखना है, तो ये आप कर लोगे याद त्रिपुरा से, ठीक है। और ये आपका जो क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क है ये आपको मिलेगा Sepahijala wildlife sanctuary Tripura India में देखने को। और कितना एरिया कवर करता है ये आपका 5.08 square kilometre. Question number 11 is Dachigam national park is in which state? तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका? इसका आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। ये आपको मिलेगा उमारिया डिस्ट्रिक्ट जम्मू एंड कश्मीर में देखने को। और यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, किसके लिए ये जाना जाता है? यहाँ पे आपको देखने को मिलती है कश्मीर स्टैग। वेल, इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे गम से। तो जब भी हमारी जो लड़ाइयाँ वगैरह होती हैं जम्मू और कश्मीर में, तो वहाँ पे जब लड़ाई हो तो फिर हर कोई किस में चला जाता है? गम में चला जाता है, हर किसी को बुरा फील होता है। तो इसका आंसर रहेगा option number A. Number twelve is Dehing Patkai national park is in which state? तो आपने ये बताना है जो आपका देहिंग पटकाई है नेशनल पार्क, ये कौन से राज्य में स्थित है? तो ये है आपका असम में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम करेंगे हींग से याद। तो कहते थे ना कि हींग खाने से जो हमारा पेट है उसे क्या मिलता है? आराम मिलता है, अगर आपका पेट खराब हो तो। तो ये हमें क्या होती है? आस होती है कि हींग खाने से हमारा पेट है वह उसको ठीक करता है। तो ये रहेगा आपका option number A, that is Assam. और ये है आपका देहिंग पटकाई नेशनल पार्क। तो वैसे अगर हम असम की बात करें तो असम में हमारे पास at present total seven national parks हैं। पांच में हमने यहाँ पे लिखे हैं। ये है आपका Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Orang national park, Dibru Saikhowa national park और दो हैं आपके, एक है रायमोना नेशनल पार्क और एक है आपका देहिंग पटकाई नेशनल पार्क। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? जैसे कि मैंने आपको बताया था काजीरंगा को कैसे याद रखना है कि हर किसी को आस होती है कि उसकी ज़िंदगी में क्या हो, रंग हो। तो ये रहेगा काजीरंगा नेशनल पार्क और हर किसी को क्या, क्या होती है, आस होती है। बात करें अगर हम मानस नेशनल पार्क की तो इसे कैसे याद करेंगे? इसे हम करेंगे कि हर एक के मन में क्या होती है, आस होती है। तो आस से क्या हो गया, असम।
और मन से हो गया मानस, ठीक है। नामेरी नेशनल पार्क को हम कैसे याद करेंगे? हम नाम से याद करेंगे कि हमें नाम, नाम की क्या होती है, हर किसी के नाम से आस होती है। तो ये हो गया आपका नामेरी नेशनल पार्क। और रंग नेशनल पार्क में क्या है, रंग से याद करेंगे कि हर किसी को चाहिए कि उसके र-, उसकी ज़िंदगी में रंग हो। तो एक क्या होती है, रंगों की आस होती है। तो औरंग नेशनल पार्क हो गया। डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क को हम कैसे याद करेंगे? इसको हम करेंगे साईं से, ठीक है, साईं भगवान जी से। तो उनसे क्या होती है, हमें आस होती है। और देहिंग पटकाई मैंने आपको बता दिया है। और रायमोना को कैसे याद करेंगे हम? रायमोना नेशनल पार्क को हम याद करेंगे राय से। अगर हमें किसी से एडवाइस लेनी हो, राय लेनी हो, तो हमें क्या होता है कि हमें आस होती है कि वह हमें सही राय देगा। Question number 13 is desert national park is in which state? तो जैसे कि यहाँ पे डेजर्ट से ही पता चल रहा है, तो ये आपको देखने को मिलेगा राजस्थान में। तो ये एक बार हम यहाँ पे भी देख लेते हैं, ये है आपका desert national park. Question number 14 is Dibru Saikhowa national park is in which state? तो इसको हमने अभी अभी याद किया है साई से, तो ये है आपका option number A. Question number 15 is Dudhwa national park is in which state? तो ये आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर 8। इसे हम कैसे याद रखेंगे? इसे हम रखेंगे दुधवा है ना, तो हम इसे रखेंगे ढूंढ से। तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है हमारे इंडिया की वह देखने को मिलती है हमें यूपी में। तो अगर कोई खो जाए तो हम क्या कहेंगे, उसे ढूंढना है तो कहाँ जाओ, यूपी में, ठीक है। तो ये है आपका दुधवा नेशनल पार्क, जो कि है आपका कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको यूपी में। Now moving to the next question, that is question number 16। Eravikulam national park is in which state? तो जो आपका इराविकुलम नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? सो वेल, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये साउथ इंडियन का कोई राज्य है। तो ये है आपको देखने को मिलेगा आपका केरल में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? केरल में आपको सबसे ज़्यादा क्या देखने को मिलता है, हाईएस्ट लिटरेसी रेट। तो जो हम इसे याद करेंगे एरा से, ठीक है, एरा से मतलब उस टाइम से। तो जो हमारा एरा चल रहा है ना, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो लिटरेसी है वह कहाँ देखने को मिल रही है आपको, केरल में। Question number 17 is Galathea national park is in which state? तो ये आपका कौन से राज्य में है? तो ये आपका है option number A, that is Andaman Nicobar island में। तो इसे हम कैसे याद रखेंगे? इसे हम रखेंगे जो गालें पड़ती हैं, किसी को डांट पड़ती है तो वह कौन है, एक मैन है, उसे क्या पड़ रही हैं, गालें पड़ रही हैं। तो ये हो गया आपका गैलाथिया नेशनल पार्क। तो ये देखिए मैप में, ये है आपका गैलाथिया नेशनल पार्क।
Gangotri national park is in which state? तो जो गंगोत्री नेशनल पार्क है ये आपका कौन से राज्य में है? तो ये है आपका उत्तराखंड में। तो इसको याद करने के लिए मुझे नहीं लगता कोई ट्रिक की ज़रूरत है। जो आपका गंगोत्री नेशनल पार्क है ये आपको देखने को मिलेगा upper catchment of Bhagirathi river. मैंने आपको बताया था ना कि जो भागीरथी रिवर और जब अलकनंदा रिवर मिलती है तो वहाँ कहाँ पे ये मिलती है? ये मिलती है आपकी देवप्रयाग से, और यहाँ पे आप यहाँ से स्टार्ट होती है आपकी Ganga river. Now moving to question number 19, Gir forest national park is in which state? तो ये कौन से स्टेट में देखने को मिलता है आपका गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क? तो ये है आपका गुजरात में। इसे मैं आपको पहले बहुत बार बता चुकी हूँ। और ये किसके लिए फेमस है ये अक्सर पेपर में पूछा जाता है। तो it is famous for Asiatic lions के लिए, ठीक है। और ये देखिए ये है आपका गिर फॉरेस्ट, ठीक है, national park. Now question number 20 is Gorumara national park is in which state? तो ये आपका कौन से राज्य में स्थित है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number A, that is West Bengal. तो ये क्या है, जब किसी को मार पीटती है, छोटे बच्चे को मारते हैं, जब वो कुछ गलत करता है तो उसे मारा जाता है ताकि वो बेस्ट बने अपनी लाइफ में, ठीक है। Question number 21 is Govind Pashu Vihar national park is in which state? तो ये कौन सी स्टेट में देखने को मिलता है? ये आपको देखने को मिलेगा option number A that is Uttarakhand में। Question number 22 is great Himalayan national park is in which state? तो जैसे कि इसके नाम में ही बताया है हिमालयन नेशनल पार्क, तो ये है आपका हिमाचल प्रदेश में। तो इसका आंसर रहेगा हिमाचल प्रदेश और ये है आपका ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। So question number twenty third is Gugamal national park is in which state? तो जो आपका गुगामल नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में देखने को मिलता है? तो ये देखने को मिलेगा आपको option number B that is Maharashtra में। Question number twenty fourth is Guindy national park is in which state? तो ये कौन से राज्य में देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा option number C that is Tamil Nadu. इसे हम याद करेंगे कैसे? गुंडों से। तो जैसे हम अगर साउथ की मूवीज़ देखें तो वहाँ पे बहुत सारी फाइट दिखाई दे दिखा दिखाते हैं मूवीज़ में, तो वहाँ पे हमें बड़े सारे क्या देखने को मिलते हैं? गुंडे देखने को मिलते हैं। तो ये देखिए ये है आपका गिंडी नेशनल पार्क, ये है आपका कहाँ पे? तमिलनाडु में, ठीक है। Now moving to question number 25, Gulf of Mannar marine national park is in which state? तो जो आपका मन्नार की खाड़ी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये आप सभी को पता होगा, हमने Geography में बहुत बार पढ़ा है। तो ये आपको देखने को मिलता है option number A that is Tamil Nadu में। जो gulf of marine Mannar marine national park है इसे डिक्लेयर किया गया था नेशनल पार्क कौन से ईयर में? 1986 में। Question number 26 is Guru Ghasidas, जिसे कि हम संजय नेशनल पार्क भी कहते हैं, ये आपका कौन से राज्य में देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा ऑप्शन नंबर, पहले आप ये चार ऑप्शंस देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number A that is Chhattisgarh, और ये है आपका Guru Ghasidas national park. Well इसे हम कैसे याद करेंगे? जब एक इंसान 36 साल का हो जाता है तो वह किसकी शरण में जाता है? गुरु की शरण में चला जाता है। और इसमें यह भी याद रखना कि जो छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने क्या किया था, डिक्लेयर कर दिया था गुरु घासीदास नेशनल पार्क और जो तमोर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन दोनों को कंबाइन करके as a tiger reserve declare किया था। Question number 27 is Hemis national park is in which state? तो ये कौन से राज्य में है? तो ये आपको देखने को मिलेगा option number A that is Ladakh में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे हे मिस हे हाय मिस लड़ मत, ठीक है, तो इसे हम ऐसे याद करेंगे। Question number twenty eight is Indra Kila national park is in which state? तो ये आपको कौन से स्टेट में देखने को मिलेगा? तो इंद्र भगवान जी हमें कहाँ पे देखने को मिलते हैं ज़्यादा? तो वह देखने को मिलते हैं हमें हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हम इसे ऐसे याद कर लेंगे, इंद्र किला, ठीक है। Question number 29 is Indira Gandhi Wildlife Sanctuary and National Park Anaimalai Tiger Reserve is in which state? तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number A that is Tamil Nadu में, ठीक है। Question number thirtieth is Indravati national park is in which state? तो जो आपका इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? एक है आपका इंद्र किला, वो देखने को मिलेगा आपको हिमाचल प्रदेश में, लेकिन जो आपको इंद्रावती है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा option number B that is Chhattisgarh. जो इंद्रावती नेशनल पार्क है ये पड़ता है आपका बीजापुर डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ में, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। एक है आपका इंद्र किला और एक है आपका इंद्रावती, ठीक है। तो आप इंद्र किला, जो इंद्र भगवान जी है वह किले में रहते हैं, जो कि कहाँ पे है? हिमाचल में, इसे हम ऐसे याद कर लेते हैं। और जो दूसरा बचेगा वह कहाँ पे बच जाएगा आपका छत्तीसगढ़ में। Question number thirty one is Jaldapara national park is in which state? तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इस, इसका आंसर है आपका option number A that is West Bengal. तो इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे जल्द से। तो जो आप जल्द जल्द काम करते हैं तो वो बेस्ट काम नहीं होते, ठीक है, तो वो काम क्या हो जाते हैं? ख़राब हो जाते हैं। तो जल्द से याद करेंगे कि जल्द से बेस्ट काम नहीं होते।
Question number thirty two is Jim Corbett National Park, जो कि हमारा फर्स्ट नेशनल पार्क है इंडिया का, ये कौन से राज्य में देखने को मिलता है? तो इसका आंसर आप सभी को पता होगा। तो ये है आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो ये कौन सा राज्य है आपका? इस मैप में आपको पता चल गया होगा। तो ये है आपका उत्तराखंड और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे हम देखिए, जो उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। जो ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, इसका जो पहला नाम था वे था हेले नेशनल पार्क। तो ये पेपर में पूछा जाता है कि हेले नेशनल पार्क किसे कहा जाता है, तो वे है आपका Jim Corbett National Park. Now moving to question number thirty third, Kalesar National Park is in which state? तो आप बताएंगे कि जो कालेसर नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में है। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो पहले हम देख लेते हैं। तो ये है आपका हरियाणा में। तो इसे हम याद कैसे करेंगे? इसे हम करेंगे सर से याद। जो हमारे स्कूल में सर होते थे या हमारे कॉलेज में जो सर होते थे वह कहते थे कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। Now moving to question number thirty four, Kanha National Park is in which state? तो जो आपका कान्हा नेशनल पार्क है ये आपके कौन से राज्य में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलेगा option number A, that is Madhya Pradesh. So ये है आपका Kanha National Park. Question number thirty five is Kanger Ghati National Park is in which state? तो ये आपका कौन से राज्य में देखने को मिलता है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number C, that is Chhattisgarh. तो छत्तीसगढ़ इसको कैसे याद करेंगे? इसको हम याद करेंगे कि जो कान है ना, उसे जब हम छत्तीस की उम्र में होते हैं तो जो कान होते हैं वह हमारे सही जो चीज़ें हैं उनको सुनते हैं, ठीक है। Question number thirty is thirty six is Kasu Brahmananda Reddy National Park is in which state? तो जैसे कि ये आपको पता चल रहा होगा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये साउथ इंडियन में होगा नेशनल पार्क। तो ये कौन सा आपका नेशनल पार्क है, कहाँ पे स्थित है ये? तो ये आपको देखने को मिलेगा तेलंगाना में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number D. Question number thirty seven is Kaziranga National Park is in which state? तो जो आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित है? तो इसे हमने कैसे याद किया था? इसे हमने किया था रंग से। तो हर किसी को आस होती है उसकी ज़िंदगी में क्या हो, रंग हो। तो ये था असम से। तो ये है आपका Kaziranga national park.
जो आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है, यहाँ पे आपको पूछते हैं कि ये किसके लिए फेमस है, तो यहाँ पे आपको वन हॉर्न राइनो देखने को मिलते हैं, ठीक है। Question number thirty is Keibul Lamjao national park is in which state. तो इसे हम पहले भी Geography में डिस्कस कर चुके हैं। तो ये है आपका कहाँ पे, तो ये देखने को मिलेगा आपको मणिपुर में। और ये आपका क्या है, ये वर्ल्ड का एक अकेला फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ठीक है। Question number thirty nine thirty nine is Keoladeo national park is in which state. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो मैंने आपको क्या बताया था इसे कि ये हमने किया था याद पहले, जो हमने रामसर साइट्स करी थी तो वहाँ पे भी हमने इसे याद किया था वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। ये आपको देखने को मिलता है option number C that is Rajasthan में। और इसे हमने कैसे याद किया था? इसे हमने याद किया था कि जिनके पास राज होता है वह हर लड़ाई में क्या करते हैं, जीतते हैं, ठीक है। यहाँ से लड़ याद किया था, ठीक है। Khangchendzonga national park is in which state. तो ये आपका कौन से राज्य में है? इसे हमने पहले भी याद करा था जब हमने यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स याद करी थी। तो ये हमें देखने को मिलता है सिक्किम में। इसे हम कैसे याद रखेंगे? जंग से याद करेंगे। तो जब भी जंग होती है तो वहाँ पे लोग क्या फील करते हैं? सिक करते हैं, सिक फील करते हैं। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। इसमें आप एक चीज़ और याद रखेंगे कि जब इसे हमने यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला था तो इसके साथ दो साइट्स और थी जिन्हें कि हमने यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला था। एक थी आपकी the capital complex of Chandigarh और दूसरा था आपका नालंदा महाविहार ऑफ बिहार। तो ये तीनों आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाली गई थी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि इन्हें कौन से ईयर में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला गया था। अब हम कल वाले questions डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका क्या है, वह ये है कि जो बॉम्बे से थाने चली थी आपकी फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन, और ये चली थी आपकी 16 अप्रैल 1853 को। सेकंड क्वेश्चन में ये है कि जो मुंबई है ये हेडक्वार्टर है दो जोन्स का, तो कौन-कौन से हैं? एक है आपका central railway and western railway. तो जो टोटल हमारे रेलवे जोन्स हैं वे कितने हैं? वे हैं हमारे 18। थर्ड क्वेश्चन था कि लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है इंडिया का, तो वे है आपका हुबली, जो कि आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? कर्नाटक में। तो ये आपने बहुत अच्छे आंसर करे हैं। अब हम आज के questions देखते हैं। पहला क्वेश्चन ये है, जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है इसे इस्टेब्लिश किया गया है कौन से ईयर में? सेकंड क्वेश्चन है कि आप मुझे फुल फॉर्म बताएंगे टीआरपी की, जो कि हम यूज़ करते हैं टीवी शोज़ में। थर्ड क्वेश्चन आपके लिए ये है कि जो एयर ट्रांसपोर्टेशन इंडिया में स्टार्ट किया गया था कौन से साल में, तो इसका आप आंसर ज़रूर करें कमेंट बॉक्स में।
सो आई होप आपको ये ट्रिक्स अच्छी लगी हो नेशनल पार्क की। तो हम इसके सेकंड पार्ट के साथ अब आपको कल मिलेंगे। Thank you so much for watching this session.